हाय एवरीवन, आज मैं ब्राउन ब्रेड और रवा का बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ब्रेकफास्ट की रेसिपी लेके आई हूँ। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं या सुबह सुबह नाश्ते में भी बना सकते हैं। यह टेस्ट में पिज़्ज़ा के जैसे भी लगता है तो आइए बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने देखिए ब्राउन ब्रेड ले ली है। आप मैदा वाली ब्रेड भी ले सकते हैं, उससे भी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ सब्जियाँ भी ली है। तो देखिए यहाँ पर मैं प्याज काट के ले ली हूँ, आधा प्याज है और आधा शिमला मिर्च काट के ले ली हूँ, टमाटर काट के ले ली हूँ, धनिया पत्ती और गाजर भी काट के ले ली हूँ। तो जो भी सब्ज़ी आपको पसंद है आप उसे ले सकते हो। यहाँ आधी कटोरी जितना मैं सूजी ले ली हूँ, जिसे रवा भी बोलते हैं। और यहाँ फ्रेश वाला दही यूज़ कर रही हूँ तो यहाँ ज़रूरत के हिसाब से डालिए और अच्छे से इसे चम्मच की मदद से मिला लीजिए, मिक्स कर लीजिए। और यदि आपके पास दही नहीं है, मलाई से भी आप पेस्ट बना सकते हो और इसे आधा घंटा या 10 से 15 मिनट इसे रेस्ट पे छोड़ेंगे। यहाँ देखिए सूजी अच्छे से फूल गई है, गाढ़ी हो गई है तो थोड़ा सा मैं इसमें दही और डाल रही हूँ और इसे थोड़ा पतला कर रही हूँ। आप पानी भी डाल सकते हो या फिर घोल बनाने के लिए मलाई का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ मैं टेस्ट के हिसाब से मतलब स्वाद अनुसार नमक डाल दी हूँ और सब्जियों को भी डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहाँ पर। और मिक्स करने के बाद यदि आपको ज़्यादा गाढ़ी लगती है तो आप फिर से पानी डाल सकते हो, लेकिन मैं इतना ही रख रही हूँ। थोड़ी सी काली मिर्च डाल रही हूँ, काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ मतलब, और यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बस ये ब्रेड को अच्छे से थाली में रख करके हम इसमें लगाएँगे। तो यहाँ पर इस तरीके से रख देंगे ताकि लगाने में आसानी हो जाए, है ना। तो ये देखिए इस तरीके से लगा देंगे हम। और ये खाने में बहुत अच्छा लगता है, एकदम चटपटा और पिज़्ज़ा के जैसे भी इसका टेस्ट आता है। आप चाहे तो ऊपर से चीज़ या मोज़रेला चीज़ या नॉर्मल चीज़ जो भी है आपके पास अवेलेबल है वो लगा सकते हो। और बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, सभी को पसंद आएगी और बनने में भी टाइम नहीं लगती, जल्दी से बन जाती है। यदि आप वेट लॉस जर्नी में है तब भी आप इसे खा सकते हो क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है। तो यहाँ पर मैं बटर का यूज़ कर रही हूँ तो थोड़ा सा ही बटर डाल रही हूँ और इसे अच्छे से फैला दूँगी। आप ऑयल से भी बना सकते हो पर बटर से टेस्टी बनता है। यहाँ पर इसे बस मैं जिस हिस्से में मैं लगा के रखी हूँ ना रवा को उसी साइड से पहले पलट के इसे मैं सेक लूँगी। तो धीमे आंच में लो टू मीडियम में ही हमको इसे एक दो मिनट के लिए इस तरीके से फ्राई कर ले मतलब सेक लेना है। तो इस देखिए एक साइड से हो गई है, मैं दिखा रही हूँ। अब दूसरे साइड से भी हम पलट के इसे सेक लेंगे, देखिए इस तरीके से, और उसे भी पलट दूँगी मैं। तो देखिए दोनों को ही पलट दी हूँ मैं। और इस साइड से देखिए कितना अच्छा से ब्राउन हो गया है। तो दूसरे साइड से एक बार फिर से मैं अच्छे से उसे भी क्रिस्प कर लूँगी, अच्छे से करारा कर लूँगी।
तो ये खाने में अच्छी लगती है, आप सुबह सुबह चाय के साथ भी खा सकते हो या ऐसे भी खा सकते हो। तो देखिए बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गई है दोनों साइड से। तो बस दोनों को निकाल लेती हूँ मैं। आप इसे टोमेटो केचप के साथ खाइए या ऐसे ही खा लीजिए, बहुत टेस्टी लगती है। तो आइए इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ और इसे कट कर लेते हैं हम इस तरीके से। देखिए आप ऊपर से मोज़रेला चीज़ भी लगा सकते हैं, बहुत अच्छा लगेगा यदि आप लगाएँगे तो, और नहीं भी लगाएँगे तो भी बहुत टेस्टी लगता है ये वाला। तो आज की वीडियो उम्मीद है आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो यदि मेरे चैनल पे नए रहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ऐसी ही रेसिपी आप लोगों के बीच लेके आती रहूँगी। तो जल्द मिलती हूँ एक नई रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।